हेलो दोस्तों, Mahabharat सीरीज की पिछली वीडियो में हमने देखा कि कैसे अर्जुन ने भीष्म पितामह को गंभीर रूप से घायल कर दिया। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो इस वीडियो के बाद उसे जरूर देखें। आज की वीडियो में हम जानेंगे द्रोणाचार्य के चक्रव्यूह की रचना और अभिमन्यु के उस चक्रव्यूह में फंसकर वीरगति को प्राप्त होने के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। गुरु द्रोणाचार्य को सेना का प्रधान बनाने के बाद Duryodhana ने युद्ध जीतने के लिए एक और चाल चली। उसने द्रोणाचार्य से कहा कि भीष्म की ऐसी हालत देखकर उसका मन विचलित हो उठा है और वे अब इस युद्ध को आगे नहीं बढ़ाना चाहता। उसने गुरु द्रोणाचार्य से विनती की कि अगर वे युधिष्ठिर को बंदी बना ले तो ये युद्ध समाप्त हो जाएगा। उसने द्रोणाचार्य को आश्वासन दिया कि वे युधिष्ठिर के बंदी बनाने के बाद बाकी पांडवों को उनका राज्य सौंप देगा और साथ ही उसने वचन दिया कि वे युधिष्ठिर को मृत्यु दंड भी नहीं देगा। गुरु द्रोणाचार्य Duryodhana के इन बातों में आ गए और उन्होंने Duryodhana को कहा कि वे कल के युद्ध में युधिष्ठिर को बंदी बना लेंगे, क्योंकि वे भी चाहते थे कि यह युद्ध समाप्त हो और कोई अन्य योद्धा वीरगति को प्राप्त ना हो। परंतु यह समाचार पांडवों के सेना प्रमुख धृष्टद्युम्न के गुप्तचरों के द्वारा उन तक पहुंच गया, जिसके बाद उन्होंने श्री कृष्ण और अन्य महारथी के साथ सलाह कर युधिष्ठिर को ग्यारहवें दिन के युद्ध में विशेष सुरक्षा प्रदान करने का निर्णय लिया। इसी सुरक्षा के कारण द्रोणाचार्य युधिष्ठिर को ग्यारहवें दिन के युद्ध में बंदी बनाने में असफल रहे। इस दिन के युद्ध में कर्ण ने भी युद्ध में भाग लिया था। इसके बाद बारहवें दिन के युद्ध में भी द्रोणाचार्य ने युधिष्ठिर को बंदी बनाने का प्रयास किया, परंतु अर्जुन ने उनके सभी प्रयासों को विफल कर दिया। जिसके बाद बारहवें दिन के अंत के बाद द्रोणाचार्य ने युधिष्ठिर को बंदी बनाने के लिए चक्रव्यूह की रचना करने का निर्णय लिया। अगले दिन तेरहवें दिन के युद्ध में द्रोणाचार्य ने चक्रव्यूह की रचना की। इस चक्रव्यूह का तोड़ केवल अर्जुन के पास या तो श्री कृष्ण के पास ही था, इसलिए सुशर्मा Duryodhana के कहने पर अर्जुन को अपने जाल में फंसाकर युद्ध भूमि से बहुत ही दूर ले गया। जिसके बाद अर्जुन के वहां पर न होने के कारण से अभिमन्यु ने चक्रव्यूह में प्रवेश किया, परंतु अभिमन्यु चक्रव्यूह में केवल प्रवेश का ही मार्ग जानता था, उसे चक्रव्यूह से बाहर निकलना नहीं आता था, क्योंकि जब अभिमन्यु अपनी माता सुभद्रा के कोख में था तभी अर्जुन सुभद्रा को चक्रव्यूह का ज्ञान दे रहे थे। तब अभिमन्यु ने चक्रव्यूह में प्रवेश करना तो सीख लिया, परंतु जब अर्जुन सुभद्रा को चक्रव्यूह से निकलने के बारे में बता रहे थे तब वे सो गई, जिस कारण से अभिमन्यु का चक्रव्यूह ज्ञान अधूरा रह गया। जैसे ही अभिमन्यु चक्रव्यूह के अंदर पहुंचा, वहां पर Duryodhana, द्रोणाचार्य, कृपाचार्य, कर्ण, अश्वत्थामा, शकुनि सहित कई अन्य महारथी मौजूद थे। उन सभी ने मिलकर अभिमन्यु पर प्रहार करना शुरू कर दिया और उन सब ने मिलकर अभिमन्यु को मार दिया। इस एपिसोड में बस इतना ही। अगले एपिसोड में हम जानेंगे अर्जुन के Jayadratha वध की प्रतिज्ञा और भीमपुत्र घटोत्कच की वीरगति को प्राप्ति के बारे में। तब तक के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कंप्लीट Mahabharat सीरीज के लिए बने रहें Fact Finderz के साथ।